तो चलो बच्चों, आज सभी को हमारे YouTube channel Asha bio study में स्वागत है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बात बता देना चाहता हूं कि जितने भी वेस्ट बंगाल बोर्ड एजुकेशन के बच्चे जो इस बार 2021 में बोर्ड परीक्षा अपीयर होने जा रहे हैं, जून में परीक्षा हो रही है, उसके लिए मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट और सजेस्टिव क्वेश्चंस, शॉर्ट क्वेश्चंस जो 36 नंबर के जो क्वेश्चंस आएंगे वो एक चैप्टर प्रजनन चैप्टर जो स्क्रीन पे देख पा रहे हो आप लोग, प्रजनन चैप्टर Reproduction से 90 में से छत्तीस क्वेश्चंस आपके अगर ध्यान से करेंगे तो शॉर्ट क्वेश्चंस आ जाएंगे। आप लोग को पता है पंद्रह नंबर जो है MCQ होते हैं, पाँच number fill up the blanks होते हैं, पाँच नंबर ट्रू फॉल्स होते हैं, पाँच नंबर जो है मैचिंग करने के लिए आते हैं, और छः नंबर का क्वेश्चंस कुछ जीके टाइप का क्वेश्चन, आईक्यू टाइप का क्वेश्चन, रीजनिंग टाइप का क्वेश्चंस होते हैं। तो मैं आज मैं आप लोगों को अच्छी तरह से बताऊंगा कि किस तरह से आप तैयारी करें और कुछ सजेशंस मैं चैप्टर प्रजनन चैप्टर से मैं देने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन MCQ क्वेश्चन सबसे पहले आप लोग को स्क्रीन में देखने को मिल रहा होगा। आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन नंबर वन कि किसी प्राणी में मादा युग्मक के निषेचन के बिना ही संतान उत्पन्न होती है। In case of which organism offsprings develop from female gamete without fertilization. तो ऐसा आप लोग को पता है कि मेल एंड फीमेल आपस में मिलते हैं। आप लोग को पता है कि मेल एंड फीमेल के जो गैमेट होते हैं ये दोनों मिलते हैं, Fertilization होता है और जाइगोट बनता है, और ये जाइगोट जो है डेवलप होकर नए जीव की उत्पत्ति करती है। लेकिन यहाँ क्वेश्चन है कि, कि किसी प्राणी मादा युग्मक के निषेचन के बिना निषेचन नहीं होगा और वो उत्पन्न हो जाएंगे नए संतान। आप लोगों को पता है इसको कहते हैं पार्थेनोजेनेसिस है। तो इसका सही आंसर होगा मधुमक्खी। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि पौधों में अलैंगिक प्रजनन की क्रिया होती है। अलैंगिक प्रजनन मतलब क्या, जहां पर मेल एंड फीमेल दोनों आपस में नहीं मिलते हैं और बिना मिले ही नए संतान उत्पन्न होते हैं, तो उसको अलैंगिक प्रजनन कहते हैं। ये कहाँ होता है? युग्मक द्वारा, जायगोट द्वारा, स्पोर द्वारा, अंडे द्वारा। तो ये पौधों में जो है ये इसका सही आंसर बताओ आप लोग क्या होगा। तो इसका सही आंसर होगा स्पोर द्वारा। लिखित में कौन वायु परागण द्वारा होता है? कौन वायु परागण द्वारा होता है? किस पौधों में वायु परागण द्वारा होता है? धान, धान, आम, हाइड्रिला और सीमूल, ये चार क्वेश्चन आंसर हैं। तो इसका सही आंसर होगा वायु द्वारा जो है उसका सही आंसर बताओ। इस तरह क्वेश्चन परीक्षा में आते हैं। तो इसका सही आंसर होगा धान के द्वारा। धान में जो है वायु परागण के द्वारा Fertilization की क्रिया होती है। आम में जो है इंसेक्ट के द्वारा, कीड़े मकोड़ों के द्वारा होता है। हाइड्रिला पानी में जो है हाइड्रिला पानी जल में जो है जो पौधे रहते हैं, जैसे हाइड्रिला पौधा है उसमें परागण जो है जल द्वारा होता है। और सीमुल जो है चिड़िया जो है परागण करने में मदद करता है। निम्नलिखित में से कौन जल द्वारा परागण करता है? तो अभी मैंने ऊपर में बताया था कि जल द्वारा परागण जो होता है वो हाइड्रिला नामक पौधे में होता है। याद करके रखोगे, हाइड्रिला पौधा ऐसा पौधा है जो जल में रहता है और जल जो है पराग के कण को पौधे में जो फीमेल जो मेल पार्ट्स होता है, मेल पार्ट्स जो आपको पता है पौधे में जो मेल पार्ट जिसको कहते हैं हम लोग स्टेमन, और इसमें एंथर कोष है, इसमें छोटे छोटे परागकण बनते हैं मेल पार्ट्स में। ये परागकण फूट के जब बाहर निकलता है तो जल के द्वारा प्रवाहित होते होते जो फीमेल का जो पार्ट होता है, फीमेल का जो पार्ट जिसको हम लोग कहते हैं फीमेल पार्ट जिसको हम लोग कहते हैं गाइनोशियम, इसमें अंडाशय होता है, ये अंडाशय है, ये स्टाइल है, स्टिग्मा है, तो ये जा कर के स्टिग्मा पे चला जाता है, तो इसको हम लोग परागण कहते हैं। एंथर से, एंथर से स्टिग्मा तक पहुंचने की क्रिया को परागण कहते हैं, मेल गैमेट को पहुंचने की क्रिया को। तो ये, ये परागण जो है जल के द्वारा होता है हाइड्रिला में। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ट्रू फॉल्स आपको पता है, कुछ ट्रू फॉल्स क्वेश्चंस भी परीक्षा में आते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कुछ कुछ मैं आप लोगों के लिए सेलेक्ट करके लाया हूँ। कि परागण क्रिया माइटोसिस विभाजन के मेटाफेज अवस्था में होती है, तो ये परागण क्रिया माइटोसिस की मेटाफेज अवस्था में होती है, ये फॉल्स है। आपको यहाँ पर देख पा रहे हो ये कैसा है, ये फॉल्स है, ये फॉल्स है, आप देख पा रहे हो सही नहीं है। पराग क्रिया माइटोसिस कोशिका विभाजन के मेटाफेज अवस्था में होती है। एक्चुअली मियोसिस में परागण क्रिया, परागण जो बनते हैं वो मियोसिस के द्वारा पराग, परागकण की क्रिया होती है, परागण बनते हैं, ये म्यूटोसिस नहीं होगा। तो अलैंगिक प्रजनन की इकाई स्पोर है, ये जो है आपको सही है। फलन द्वारा प्रजनन प्याज में होता है, ये गलत है। अगर ईस्ट में कराए तो सही होगा, प्याज में है इसलिए ये गलत है। नेक्स्ट देखो, अमीबा में केवल अलैंगिक प्रजनन होता है, ये ट्रू है क्योंकि अमीबा एक, एक कोशिकीय प्राणी है और इसमें मेल और फीमेल गैमेट बनने की कोई संभावना नहीं है। अलैंगिक प्रजनन होता है, माइट सेल डिवीजन के द्वारा होता है, बाइनरी डिवीजन। और बाह्य निषेचन मनुष्य में होता है, ये फॉल्स लिखा हुआ है। बाह्य निषेचन का मतलब क्या होता है कि मेल में जो स्पर्म बनते हैं और फीमेल में जो अंडाणु बनते हैं, तो मेल फीमेल तो पुरुष और स्त्री अलग हैं, तो ये अंडाणु अलग बनता है और, और स्पर्म अलग बनता है। तो ये जो स्पर्म बना, स्पर्म और ये बना एग, तो ये जो एग बनता है ये दोनों आपस में मिलने की क्रिया को कहते हैं प्रजनन। तो बाह्य निषेचन इसी को कहते हैं निषेचन। तो ये निषेचन कहाँ पर होता है? बाह्य निषेचन बाहर तो नहीं होता, बाहर नहीं होता, ये स्त्री के अंडा स्त्री के गर्भाशय के अंदर फैलोपियन नामक ट्यूब नामक जगह पे होता है, इसलिए अंदर में होता है। बाह्य निषेचन मतलब बाहर में निषेचन नहीं होता, ये अंदर में होता है। फिर देखो परागकोश के जाइगोट को बताया कि परागकोश के अंदर क्या होता है, परागकोश के अंदर छोटे-छोटे परागकण बनते हैं, इसलिए ये भी गलत है। नेक्स्ट है निषेचन का परिणाम जाइगोट है, सही बात है। आप लोगों को बताया कि मेल और फीमेल जब आपस में गैमेट मिलते हैं तो जो बनता है उसको जाइगोट या जुग्मज कहते हैं, तो निषेचन का परिणाम जाइगोट है, ये सही आंसर है। केचुआ में कायांतरण होता है। कायांतरण का मतलब क्या होता है? काया में, काया मतलब शरीर, अंतरण मतलब अंतर आ जाना। अगर किसी का शरीर पूरी तरह से अगर अंतर आ गया, मान लो कि अगर आप लोग मेढक को अगर देखे होगे, मेढक अंडा देता है, फिर फर्टिलाइज करता है, फिर अंडे फूट करके फिर उससे लार्वा निकलता है और उससे एक टेडपोल जैसी अवस्था निकलता है, टेडपोल होता है, मछली की तरह देखने में रहता है, टेडपोल कहते हैं। फिर टेडपोल जब डेवलप करता है टेडपोल, तो देखोगे वो मेढक का जब रूप लेता है तो पूरी तरह से इसकी आकृति जो है मेढक की बदल जाती है, मेढक की आकृति पूरी तरह से बदल, मेढक जैसा देखने को लगता है, तो ये कायांतरण हो जाता है। तो पूरे काया में अंतरण, तो ये केचुआ में इस तरह का कुछ देखने को नहीं मिलता, इसलिए केचुआ में कायांतरण होता है, ये फॉल्स है। आइसोगैमी पैरामीशियम में होता है, ये ट्रू है। आइसोगैमी का मतलब iso means same, gamy means gamete. अगर दोनों gamete male and female gamete दोनों देखने में एक जैसा हो तो उसको आइसोगैमेट कहते हैं। तो ये पैरामीशियम में देखा जाता है कि मेल फीमेल दोनों ही गैमेट एक जैसा होता है, इसलिए आइसोगैमी कहते हैं इसको। ये ट्रू है, पैरामीशियम देखने में मिलता है। पत्ती द्वारा प्रजनन बायोफाइलम में होता है पौधों में। आपको पता होगा, ये इंपॉर्टेंट बात है कि, उम, जो पत्ती द्वारा जो पौ-, ये पौधे ऐसे हैं, वेजिटेटिव Reproduction कहते हैं, वर्धी प्रजनन। जब पत्तियां गिर जाती हैं तो पत्तियों के जो किनारे वाले जो भाग होते हैं, किनारे वाले जो भाग होते हैं उसमें छोटे-छोटे बड्स पाए जाते हैं और, उम, छोटे-छोटे बड्स पाए जाते हैं, जहाँ ये वेन अंत होता है, छोटे-छोटे कलिकाएँ पाई जाती है और उससे जो है फिर नए पौधे का निर्माण उससे हो जाता है। तो पत्ती द्वारा प्रजनन ब्रायोफाइलम में होता है। देखो बच्चों, आपको टाइम थोड़ा लगेगा, आप एक, एक क्लास भी अगर कभी करते हो तो देखो 40 से 45 मिनट का एक क्लासेस होते हैं। ध्यान से अगर जो बच्चे पढ़ना चाहते हैं तो ये कोई यूट्यूब का ऐसी कोई वीडियो नहीं है जो 5 मिनट और 10 मिनट देखे और फिर सर्च करके आगे चले गए। तो आप लोगों को अगर लगता है कि सही क्लासेस हैं, आपके लाभदायक हैं, तो आप कंटिन्यू करो और ध्यान से आगे बढ़ो और ताकि आपको लाभ मिल पाए। तो आप समझते भी जाओ ताकि आप कर पाओ। तो देखो बच्चों, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस करते हैं। देखो इस तरह के क्वेश्चंस भी आपको परीक्षा में आते हैं। 5 नंबर के क्वेश्चन आएंगे, 6 क्वेश्चंस रहेंगे जिसमें से 5 करना रहता है। देखो कैसे इस सबको, इस तरह का क्वेश्चंस को हम लोग कैसे कर पाएंगे, ये ध्यान से देखो।
इस तरह क्वेश्चन हम लोग कैसे कर पाएंगे? देखो यहाँ पर दिखाई पड़ रहा बायां स्तंभ और दाहिना स्तंभ में, इसमें मैच करने के लिए यहाँ पर आपको देगा कि मैच करने के लिए मिलाओ, सही जोड़ों को मिलाओ। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले तो आप स्टडी करना है, इधर और दोनों तरफ लेफ्ट एंड राइट को स्टडी करना है। गोरान, वाई, वाइगल नाच, प्रोटीन संश्लेषण, परिपक्व बीज, गर्भनाल निर्माण, प्राणी उद्यान। और इधर भी देखो मधुमक्खी, ex situ, gibberellins, RNA, auxin, progesterone and halophytes. तो ये अगर आप देख पाए हो तो इससे आपको पता चल जाएगा पहला क्या है, गोरान। अगर आपको जो समझ में आए पहले वही क्वेश्चंस करो। अगर गोरान अगर आपको समझ में आ जाती है तो इसमें से मैच करो कि कौन होता है। तो देखो मुझे जैसे समझ में आ गई है बात, लो मान लो कि अगर ये गोरान नहीं समझ में आई किसी को, अगर वाइगल नाच अगर आता है, वाइगल डांस आपको आता, पढ़े होंगे कि वो तो मधुमक्खी जो है एट आकृति में ये नाचता है, एट की आकृति में, इसको वाइगल डांस कहते हैं। तो आपको याद आ गया, तो चलो इसमें मधुमक्खी कहाँ है, तो हम लोग क्या किए, इसको मधुमक्खी के साथ में इसको मैच कर दिया। अच्छा, आपको मान लीजिए अगर ये समझ में आया प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है, तो आपको पता है कि प्रोटीन संश्लेषण में जो है एक्स टू होगा नहीं, जिबरलिन होगा नहीं, आरएनए ऑक्सिन प्रोजेस्टेरोन होगा नहीं, हेलोफाइट होगा नहीं, तो ये क्या होगा, आरएनए। आरएनए एक ऐसा है जो प्रोटीन संश्लेषण में मदद करता है, राइबो न्यूक्लिक एसिड जो आरएनए है प्रोटीन निर्माण में मदद करता है। अब परिपक्व बीज कहाँ होता है, अगर आपको मान लीजिए नहीं समझ में आ रहा तो नेक्स्ट हम लोग करते हैं गर्भनाल निर्माण, प्लेसेंटा फॉर्मेशन कौन करता है। तो प्लेसेंटा देखो मधुमक्खी हो गया, एक्स टू तो होगा नहीं, जिबरलिन हार्मोन होगा नहीं, ऑक्सिन होगा नहीं, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन, हेलोफाइट होगा नहीं। तो प्लेसेंटा निर्माण जो है स्त्रियों में जो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन निकलता है तो ये प्लेसेंटा बनने, प्लेसेंटा क्या है ये जान लो। गर्भनाल जब माँ के गर्भ में बच्चा रहता है तो बच्चे, बच्चे के, बच्चे का जो नाभि है जो निर्माण होता है उससे माँ का, माँ के साथ जुड़ा रहता है, माँ के गर्भाशय के साथ, ताकि माँ का खाना जो भी खाती है, पानी पीती है, गैस लेती है, वो सारा जो है ये प्लेसेंटा गर्भनाल के द्वारा उसको मिलता रहता है। तो ये जो है प्रोजेस्टेरोन हार्मोन बनने में मदद करता है। चलिए नेक्स्ट हम बढ़ते हैं प्राणी उद्यान, जूलॉजिकल गार्डन क्या है। तो देखो ये गार्डन से सिर्फ एक ही चीज़ है जो मिल रहा है, प्रोजेस्टेरोन ऑक्सीजन आरएनए जिबरलिन एक सी टू, यही गार्डन से मिल रहा है, क्योंकि जूलॉजिकल गार्डन एक सी टू कंजर्वेशन करते हैं हम लोग। एक सी टू मतलब कोई भी प्राणी जिसका खतरे के निशान से ज़्यादा चला गया हो, हंटिंग के कारण, जिसकी जनसंख्या घट रही हो किसी भी कारण से, उसको वहाँ से उठा के ला के प्राणी उद्यान में रख देते हैं, उसके संरक्षण करने के लिए इसको एक्स सी टू कंजर्वेशन कहते हैं। अब देखो लास्ट में और हम लोग देखना चाहते हैं कि जो जो नहीं बना है, अब आप लोग देख लो यहाँ पर दो आपसे अभी तक नहीं बना है, तो आप बना सकते हो कि गोरान एक पौधा है, और परिपक्व बीज क्या है, बीज मैच्योर्ड हो जाता है। इसमें से दोनों में से आप देखो कौन मिलेगा। ऑक्सीन एक बच गया है और एक बच गया होलोफाइट। अब खुद समझ सकते हो कि परिपक्व बीज के साथ होलोफाइट होगा नहीं, गोरॉन के साथ होगा होलोफाइट। क्यों? क्योंकि हेलोफाइट किसे कहते हैं? हेलोफाइट ऐसे पौधे हैं जो समुद्र के किनारे नमकीन पौधे, नमकीन जगह में उगते हैं, कादा वाले जगह में, तो उसको हेलोफाइट कहते हैं। तो गोरान, सुंदरी, केवड़ा ऐसे पौधे हैं जो समुद्र के किनारे उगते हैं, हेलोफाइट कहलाते हैं। अब बच के बाद में परिपक्व बीज, तो परिपक्व बीज को आप आराम से, परिपक्व बीज को आप आराम से इसके साथ, किसके साथ मिला दोगे आप? जिबरलिन परिपक्व बीज बनने वाले कुछ क्वेश्चंस हैं, कैसे करते हैं हम लोग। देखो वृद्धि की तीन अवस्थाएं, क्रमशः कोशिका विभाजन, दृढ़ीकरण और एक होता है जब पौधे जब वृद्धि करते हैं, एक पौधा जब जन्म लेता है तब वो जब बढ़ने लगता है, पौधा धीरे धीरे करके आगे बढ़ता रहता है, पौधा धीरे धीरे करके आगे जब बढ़ता रहता है तो वृद्धि की अवस्थाएं तीन होती हैं। एक होता है कोशिका का विभाजन, एक कोशिका से दो कोशिका, दो कोशिका से चार कोशिका, ऐसे करके सेल डिवाइड करती है, तो कोशिका विभाजन एक हो गया। दूसरा दृढ़ीकरण, जब कोशिका विभाजित होगी तो ये लंबाई में ये पौधा बढ़ता है। और तीसरा है विभेदन, जो भरना है आपको, विभेदन भरना है, डिफ्रेंसिएशन, यानी जब पौधे जब लंबाई में वृद्धि करेंगे तो खास करके डिफ्रेंसिएशन, विभेदन मतलब होता है इसके अंगों का निर्माण होगा, जैसे कि तना बनेगा, तना से पत्ती बनेगा, पत्ती से फूल बनेगा, फिर फल बनेगा, बीज बनेगा, ये तो अंगों का निर्माण करना विभेदन कहलाता है। तो ये भी क्रियाएं होती हैं। देखो एक लास्ट क्वेश्चन यहाँ आप देख पा रहे हो कि एक्स वाई डैश लिंग गुणसूत्र है, तो आपको पता है गुणसूत्र जो है पुरुषों में ये गुणसूत्र आप सुनने में आया होगा एक्स वाई, कि पुरुष स्त्री में एक्स एक्स गुणसूत्र होता है, सेक्स लिंग गुणसूत्र, और पुरुषों में एक्स वाई होता है। तो एक्स वाई जो है पुरुष का लिंग गुणसूत्र है। क्या बोल रहा हूँ यहाँ पर स्त्रियों का मादा जनन अंग का नाम क्या है? अलैंगिक प्रजनन डैश द्वारा होता है, पुंकेसर का परागकोश क्या होता है? देखो स्त्रियों में मादा जनन अंग क्या होता है? स्त्रियों में मादा जनन अंग है उसका नाम है अंडाशय। और अलैंगिक प्रजनन डैश द्वारा होता है, तो आप लोगों को इसके पहले ये क्वेश्चन आ चुका है। आप बताओ अलैंगिक प्रजनन किसके द्वारा होता है? अलैंगिक प्रजनन जो है स्पोर के द्वारा होता है, इसके पहले भी ये आया है क्वेश्चन। फिर है कि पुंकेसर का परागकोश डैश उत्पन्न करता है। इसके पहले मैंने बताया था कि पुंकेसर में जो परागकोश होता है उसमें क्या बनता है? पराग के कण बनते हैं, पराग के कण बनते हैं। इसका सही आंसर हो गया। और एक हो गया लास्ट क्या कि सजीवों के आकार शुष्क भार में अस्थायी परिवर्तन को क्या कहते हैं। अब जो सजाए कोई भी सजीव अगर उसका आकार आकृति बढ़ रहा है, उसका शुष्क भार में परिवर्तन होता है तो उसको कहते हैं वृद्धि। ये वृद्धि का परिभाषा है। वृद्धि मतलब ग्रोथ। किसी भी सजीव के आकार और शुष्क भार परिवर्तन होता है तो उसको हम लोग वृद्धि या ग्रोथ कहते हैं। रोपण जो होता है, ग्राफ्टिंग आप लोग पढ़े होंगे रोपण, तो ग्राफ्टिंग में क्या होता है कि एक पौधे का तना उसके साथ दूसरे पौधे को ग्राफ्ट करते हैं, मिलाते हैं। रोपण एक वेजिटेटिव वर्धी प्रजनन है, इसको कहते हैं वर्धी प्रजनन या वेजिटेटिव Reproduction, इंग्लिश में वेजिटेटिव Reproduction कहते हैं। नेक्स्ट, दो युग्मकों को मध्य संयोग को। अब दो युग्मक मतलब क्या होता है? दो गैमेट, एक मेल गैमेट है मान लो अंडा, एक फीमेल गैमेट अंडा है, एक मेल गैमेट मान लो स्पर्म है। अब ये दोनों आपस में मिल गया, तो ये दोनों मिल जाने की क्रिया को क्या, आगे बढ़ते हैं, लग, आशा करते हैं अच्छा लग रहा होगा, और कमेंट करोगे अगर किसी तरह की दिक्कत होगी तो मैं आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करूंगा। दो आकार में समान युगों के मध्य के संयोग की क्रिया को कहते हैं कि दो गैमेट जो आपस में मिलते हैं, दोनों गैमेट देखने में एक जैसा होते हैं तो उसको आइसोगैमेट कहते हैं। और दो आकार में समान युगों के मध्य के संयोग को, इसके मिलने की क्रिया को कहते हैं आइसोगैमी। क्या कहेंगे इसको? आइसोगैमी, आइसोगैमी कहेंगे। और ये दोनों गैमेट को आइसोगैमेट कहेंगे। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़े अचल युग्मक छोटे सचल युग्मक के संयोग को क्या कहते हैं? अब देखो कभी-कभी क्या होता है कि बड़ा युग्मक जो होता है वो एक अंडा होता है और छोटा जो होता है स्पर्म होता है, ये दोनों आपस में मिलते हैं तो इस क्रिया को मिलने की क्रिया को कहते हैं सिंगैमी। इस तरह के मिलने की क्रिया को कहते हैं सिंग, ये दोनों मिल गए आपस में, इस क्रिया को कहेंगे syngamy, S A N G A M Y, syngamy. और मादा को देखो बाहर से हम लोग देख के पहचान सकते हैं। एक लड़का को अगर लड़की को देखोगे, स्त्री और पुरुष को देखोगे तो किसी को भी बाहर से देख करके उसके अंग को देख के हम समझ सकेंगे उसके अंग को कि ये स्त्री का अंग है और ये पुरुष का अंग है। तो ये नर और बाहर से नर और मादा जीव को बाहर से देख के पहचान लेने की क्रिया को हम लोग कहते हैं सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म। इसको याद रखोगे, इसको कहते हैं सेक्स, इसको कहते हैं सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म। ओके, लैंगिक प्रजनन की इकाई, लैंगिक प्रजनन की इकाई क्या है? लैंगिक प्रजनन की इकाई क्या है? गैमेट होता है। और अलैंगिक प्रजनन की इकाई स्पोर, स्पर्म, स्पोर पढ़े थे, स्पोर, और इसको कहेंगे गैमेट। कि जीवन चक्र को पूरा करने हेतु क्रमिक उत्पत्ति में एक गुणित या द्विगुणित को डैश कहते हैं। देखो जीवन चक्र कुछ कुछ में, जैसे कि तुम पढ़े होगे ब्रायोफाइट में, फर्न, फर्न वगैरह में एक पौधा है, फर्न एक पौधा है, फर्न पौधा देखे होगे। तो ये पौधे कुछ हैं जो ब्रायोफाइट्स हैं और कुछ जंतुओं में भी एक क्रिया होती है। उसमें क्या होता है कि एक, एक उसके पौधे का जब जनरेशन चलता है तो दो चीज़ में पूरा होता है, एक एन हैप्लॉयड और टू एन डिप्लॉयड। तो जीवन चक्र में कभी हैप्लॉयड बनता है और कभी डिप्लॉयड बनता है। तो ये गैमेटोफाइटिक स्टेज, स्पोरोफाइटिक स्टेज, एक गैमेटोफाइटिक स्टेज एक स्पोरोफाइटिक स्टेज से होके गुजरता है। तो इस क्रिया को कहते हैं अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। तो यहाँ क्या बोलोगे, जीवन चक्र को पूरा करने हेतु क्रमिक उत्पत्ति में एक गुणित द्विगुणित को अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहते हैं। इसको क्या लिखोगे, अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। कि जंतु ओविपेरस हो सकता है या डैश हो सकता है। तो जंतु क्या ओविपेरस भी हो सकता है और विविपेरस भी हो सकता है, विविपेरस। क्वेश्चन है कि जंतु ओविपेरस और डैश हो सकता है, एनिमल में भी ओविपेरस और विविपेरस। तो ओविपेरस मतलब अंडा देता है, विविपेरस मतलब बच्चा भी दे सकता है। तो ये एनिमल दो तरह के हो सकते हैं। कि डैश गुणसूत्र के कारण नर पैदा होता है, तो in human dash being the chromosome is responsible maleness. तो आप लोगों को पता होगा कि स्त्री में एक्स एक्स होता है और पुरुष में एक्स वाई होता है। तो पुरुष का जो वाई होता है क्रोमोजोम गुणसूत्र, लैंगिक गुणसूत्र, ये जो वाई क्रोमोजोम है यही क्रोमोजोम जो है पुरुष संतान उत्पन्न करने में मदद करता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि बाह्य निषेचन होता है। अच्छा, कहाँ होता है बाह्य निषेचन? कोई भी एक जंतु का नाम लिख सकते हो, इजी याद रखोगे। एक टोड का नाम लिख दो, मेढक, टी ओ ए डी। टोड एक जंतु ऐसा है जो बाह्य निषेचन होता है। बाह्य निषेचन मतलब क्या है, इसमें जो मेल और फीमेल जो मेढक होती है वो मेल, पहले क्या होता है कि मेढक जो स्त्री मेढक होती है वो अंडे बाहर पानी में दे देती है। पानी में जब अंडे दे देती है तो बाद में पुरुष क्या होता है, जो पुरुष जो, अ, मेढक होता है इसी के ऊपर आकर के वो स्पर्म को छिड़क देता है, अपने शरीर से स्पर्म डाल देता है, और स्पर्म जैसे ही डाल देता है तो ये दोनों आपस में मिल जाते हैं, निषेचन हो जाता है। तो इसको कहते हैं बाह्य निषेचन। तो ये कहाँ पर हुआ? एक बाह्य निषेचन टोड में, इसका एक उत्तर हो गया कि यदि पुष्पीय पौधों में गुणसूत्र की संख्या चौदह है, ये बहुत इंपॉर्टेंट, इस तरह क्वेश्चन आते हैं, बच्चों को समझ में नहीं आती है, मैं समझा देना चाहूँगा। यदि पुष्पीय पौधे में गुणसूत्र की संख्या देखो टू एन चौदह है, तो इसके अंडे और भ्रूण कोश में केंद्र की संख्या कितनी होगी? देखो आप लोग जानते होंगे कि जब, जब अंडे बनते हैं तो क्रोमोसोम की संख्या मियोसिस होता है। आ, स्त्रियों में अंडे जब बनते हैं अंडाशय के अंदर में तो उसमें मियोसिस होता है और क्रोमोसोम की संख्या, अंडा बनता है तो क्रोमोसोम की संख्या आधी हो जाती है। तो अंडे में कितना हो गया, चौदह का आधा सात, तो अंडे में सात गुणसूत्र पाए जाते हैं। अब देखो दूसरा है कि इसके अंडे तथा भ्रूण कोश में, दूसरा पूछा भ्रूण कोश में के केंद्रक में कितना होता है, तो भ्रूण कोश का थ्री एन होता है, याद रखोगे। भ्रूण कोश का जो, जो क्रोमोसोम का सेट होता है भ्रूण पोष में, भ्रूण पोष में यानी कि एंडोस्पर्म में, एंडोस्पर्म में भ्रूण पोष में जो, अ, क्रोमोसोम की संख्या होती है थ्री एन होता है। तो ए-, एक एन मतलब सात, टू एन मतलब चौदह, तो एक एन मतलब सात, तो थ्री एन मतलब इक्कीस, तो दूसरा आंसर होगा इक्कीस। चलो आगे बढ़ते हैं।
कि परागकोश से वर्तिकाग्र तक परागकण को पहुंचने की क्रिया को क्या कहते हैं? उसको कहते हैं pollination. परागण क्या कहते हैं उसको? परागण। The name the process by which the pollen grain reach from pollen sac to the stigma. आपको इसके पहले मैं बताया था। तो इसके पत्ती द्वारा प्रजनन करने वाले एक पौधे का नाम बताओ। अभी इसके पहले मैंने बताया था, आया था एक क्वेश्चन, इसका नाम है ब्रायोफाइलम। ब्रायोफाइलम के पत्तियों के किनारे से क्या होता है, बर्ड्स कलिकाएं रहती हैं और वो जड़ से निकलते हैं और नए पौधे उत्पन्न करते हैं। पत्ती द्वारा प्रजनन होता है। एक वर्धी प्रजनन है, वेजिटेटिव Reproduction है। कलिका द्वारा प्रजनन करने वाले एक पौधे का नाम होता है। Give an example plant which produce by budding. आप देखोगे ईस्ट वगैरह में बडिंग कलिका द्वारा होता है। क्या भ्रूण एक गुणित है या द्विगुणित है? आप बता सकते हो कि एम्ब्रियो इज हैप्लॉइड और डिप्लॉइड। पहले जानना होगा कि एम्ब्रियो बनता कैसे है। तो एम्ब्रियो क्या मेल गैमेट और फीमेल गैमेट यानी अंडा और स्पर्म के आपस में निषेचन करने से दोनों आपस में मिल जाते हैं तो बनता है जायगोट। और ये जायगोट जब या युग्मक, ये जायगोट जब डेवलप करने लगता है, जायगोट जब डेवलप करने लगता है तो डेवलप कर, करने को एम्ब्रियो कहते हैं। तो एम्ब्रियो में कितना एन क्रोमोसोम यहाँ था, एन क्रोमोसोम यहाँ था और दोनों मिलकर के टू एन बन गया जायगोट, तो एम्ब्रियो भी टू एन होगा। तो क्या होगा, एक गुणित है कि द्विगुणित, तो टू एन होगा। द्विगुणित प्याज हो गया, ये सब कुछ भी, अदरक हो गया, कुछ भी पौधे लिख सकते हैं जिसमें तना के द्वारा प्रजनन होता है। Name the plant reproduces by stem, potato, onion. एक ऐसे पौधे का नाम है जिसमें केवल वर्धी प्रजनन होता है। तो ये आलू इसका लिख सकते हैं, पोटैटो। अंडे देने वाले एक स्तनधारी जंतु का नाम बताओ जो अंडे देती है। है वो स्तनधारी जंतु और वो देती है अंडे, वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डक वाइल्ड प्लेटिपस याद रखोगे। दूसरा, स्पाइरोगायरा में लैंगिक प्रजनन किस विधि से होता है? स्पाइरोगायरा में जान लो कि स्पाइरोगायरा जो होता है इस तरह से जो स्पाइरोगायरा देखने में रहता है, इस, इस तरह का स्पाइरोगायरा देखने को रहता है आपको। और स्पाइरोगायरा, दो स्पाइरोगायरा क्या होता है आपस में आते हैं और दोनों में एक ब्रिज का निर्माण करते हैं, मेल एंड फीमेल ब्रिज का निर्माण करते हैं। और इसको, इस क्रिया को और इस ट्यूब के द्वारा जो है इसका गैमेट जो है मेल से फीमेल में जाता है, तो ये इसको कंजुगेशन ट्यूब कहते हैं। तो इस क्रिया को कहते हैं कंजुगेशन। स्पाइरोगायरा में लैंगिक प्रजनन किस विधि से होता है? कंजुगेशन विधि के द्वारा होता है। प्रजनन मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं, एक लैंगिक प्रजनन, अलैंगिक प्रजनन और एक है वर्धी प्रजनन। ये तो आपको याद है, ये शॉर्ट क्वेश्चन आ सकते हैं। और किसी प्रजनन द्वारा जीव में विभिन्नताएं पाई जाती है। ये तीन प्रजनन आप लोग पढ़े तो आपको आप अगर ये पूछ ले कि कौन सा प्रजनन ऐसा है जिसमें विभिन्नताएं पाई जाती है। पर विभिन्नताएं का मतलब क्या है? माता पिता जिस तरह के हैं तो देखा गया उसको जो संतान उत्पन्न हुए वो माता पिता से बिल्कुल अलग हो गए। तो उस क्रिया को विभिन्नताएं, variations occurs in by which reproduction process. तो वेरिएशन माने विभिन्नताएं जो उत्पन्न होती हैं वो उत्पन्न होती हैं खास करके लैंगिक प्रजनन के द्वारा, क्योंकि माता से भी और पिता से भी जब गुण आते हैं और ये मियोसिस के कारण जब ये लोग अलग होते हैं, क्रॉसिंग ओवर होता है, तो उस क्रॉसिंग ओवर के दौरान जो होता है कुछ जो है वेरिएशन में रिकम्बिनेंट टाइप ऑफ क्रोमोसोम बनते हैं जिससे वेरिएशन उत्पन्न होते हैं। तो ये इसका सही आंसर होगा लैंगिक प्रजनन, लैंगिक प्रजनन, सेक्सुअल Reproduction. प्रकृति वृद्धि प्रजनन किसे कहते हैं? देखो प्रकृति वृद्धि प्रजनन का मतलब क्या है पहले जान लो। वृद्धि प्रजनन का मतलब होता है वेजिटेटिव Reproduction का मतलब होता है, आप लोग पता है कि पौधों के बहुत सारे अंग होते हैं, एक जड़ होता है, फिर तना निकलता है, शाखाएं निकलती हैं, उससे पत्तियां निकलती हैं, और पत्तियों से फिर क्या होता है, फूल निकलता है, और फूल से फिर क्या होता है, बाद में फल बनता है। तो आपको देखो इसमें जो है हम लोग पता है कि फल में बीज होता है और बीज से नए पौधे उत्पन्न होते हैं, तो ये तो सेक्सुअल Reproduction हो गया। ये जो मेल एंड फीमेल फ्लावर्स के जो पराग के कण होते हैं और अंडाशय के मिलने से जो, अम, क्रिया होती है उसको कहते हैं सेक्सुअल Reproduction. लेकिन अगर मान लो कि ये फूल से, फल से, बीज से अगर फूल वाला पार्ट्स अगर हम लोग छोड़ दें, फूल वाला पार्ट्स, तो पौधे के बाकी शेष अंग क्या क्या है, जड़ है, तना है, पत्ती है। तो ये अगर जड़, तना और पत्ती के द्वारा अगर देखा जाता है कि नए पौधे उत्पन्न हो जाने करने की क्षमता होती है तो उसको कहते हैं वर्धित प्रजनन। जड़ के द्वारा हो गया, पत्ती के द्वारा आप लोग देखिए ब्रायोफाइट में हो गया, तना काट के लगा दो नया पौधा हो गया, ये सब वर्धित प्रजनन कहते हैं। तो प्राकृतिक में अपने आप Reproduction को क्या है उसको कराया जाता है। प्रजनन के बाद जिसमें जनक पौधे को किसी भाग को कृत्रिम विधि से अलग करके, जैसे मान लो कि एक गुलाब का पौधा है या तना का पौधा है, उसको काट लिए, गुड़हल का पौधा, गुलाब का तना को काट लिए, थोड़ा सा मैच्योर्ड होना चाहिए उसको तना, और उसका गांठ वाले हिस्से से जाकर काट के ज़मीन में लगा दिए तो देखोगे उससे नया पौधा उत्पन्न हो गया। तो क्या हो गया ये, ये क्या हो गया, एक कृत्रिम वृद्धि प्रजनन हुआ, क्योंकि हमने करवाया, मनुष्य के द्वारा करवाया गया वृद्धि प्रजनन कृत्रिम प्रजनन कहते हैं। यही इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट देखो इसमें क्या है, सिंगेमी क्या है, अभी हम लोग बताए थे कि नर गैमेट और मादा गैमेट आपस में मिल जाते हैं, तो सिंगेमी निषेचन हो जाते हैं। निषेचन होने के बाद जो बनता है, मान लो दोनों आपस में मिल गए, तो मिल-, मिलने के बाद जो बना उसको कहते हैं जायगोट। निषेचन के पश्चात उत्पन्न द्विगुणित कोशिका जायगोट कहते हैं। नलिका केंद्र किसे कहते हैं, what is tube nucleus. Tube nucleus क्या है, ट्यूब न्यूक्लियस नलिका में उपस्थित अगले बड़े केंद्र को नलिका केंद्र कहते हैं। आपको पता है कि जो नलिका निर्माण जो करती है, ऐसे नलिका का जो निर्माण होता है स्टिग्मा पे आकर के, जब स्टिग्मा पे आकर के जब पोलन ग्रेन बैठता है स्टिग्मा पे, और उसमें से जो एक पार्ट होता है जो ट्यूब न्यूक्लियस होता है और ट्यूब बनाता है, इसके अंदर से स्टाइल से होते हुए एक ट्यूब बनाता है, और ट्यूब में बाद में एक जो गैमेट आता है वो डिवाइड होकर दो को मेल गैमेट बनाता है। तो नलिका में उपस्थित अगले बड़े केंद्रक को नलिका केंद्रक कहते हैं। जो आगे वाला जो बड़ा सा केंद्रक है उसको ट्यूब न्यूक्लियस कहते हैं, जो ये ट्यूब का निर्माण करते हुए जाता है। है बीजांड में अंडे सदा जो है माइक्रोपाइल की ओर दो सिनर्जिड्स कोशिकाओं को उपस्थित होते हैं। आप लोग पता है ओव्यूल का अगर हम लोग चित्र बनाते हैं तो ओव्यूल में देखोगे यहाँ नीचे में एक अंडा होता है और साइड में दो सिनर्जिड्स होते हैं, नर्सिंग सेल होता है। यहाँ दो ठो होता है और यहाँ तीन कोशिकाएं होती हैं, जिसको एंडोपोडिस एंटीपोडल सेल कहते हैं। ऊपर में तीन रहते हैं, एंटीपोडल सेल्स कहते हैं। आप बीच में दो रहते हैं और यहाँ नीचे में तीन रहते हैं। तीन में से बीच नीचे में जो एक बीच में ये एक है और ये दो है आपका सिनर्जिड्स, नर्सिंग सेल कहते हैं। और ये माइक्रोपाइलर एंड, इस एंड को कहते हैं माइक्रोपाइलर एंड। तो बीजांड में अंडे, अंडे जो है, अंडे कहाँ है? माइक्रोपाइल के दो सिनर्जिड्स, दो सिनर्जिड्स कोशिकाओं के मध्य स्थित है। देखो ये भी सिनर्जिड्स है, ये भी सिनर्जिड्स है, ये भी सिनर्जिड्स है, ये भी सिनर्जिड्स के बीच में स्थित होता है। ये इसका सही बात हो गया। अब देखो मैटिंग, व्हाट इज मैटिंग? मैथुन क्रिया के लिए नर और मादा जनन अंग का आपस में मिलने की क्रिया को मैटिंग कहते हैं। देखो नीचे संबंधित जोड़े को दिए गए से पहले जोड़े के संबंध के आधार पर दूसरे जोड़े को संबंध कर रिश्ता। देखो इस तरह क्वेश्चन में बताया था जो लास्ट क्वेश्चन जो होते हैं, 36 क्वेश्चन जो शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं, उसमें सबसे लास्ट क्वेश्चन इस तरह के थोड़ा सा आईक्यू लेवल को टेस्ट करता है आपका, आपका रीजनिंग टाइप का क्वेश्चन कुछ रहता है, कुछ शॉर्ट क्वेश्चन रहता है। जैसे देखो इसमें क्या पूछा जा रहा है, इस तरह के कैसे क्वेश्चन करोगे आप लोग कि क्या दिया हुआ है कि एक ब्रायोफाइलम अनुपात पत्रकलिका। अगर इसको आप देखोगे कि ब्रायोफाइलम से पत्रकलिका, आपको मैंने बताया था कि बायो ब्रायोफाइलम एक ऐसा पौधा है जिसकी पत्तियां जब गिरती हैं तो पत्तियों के किनारे में एक पत्रकलिका पाई जाती है और ये पत्रकलिका से जड़ें निकल जाती हैं और पौधा ऊपर की ओर नए नए पौधे का निर्माण हो जाता है। तो ये ब्रायोफाइलम में पत्रकलिका पाई जाती है। तो उस तरह से जलकुंभी में क्या पाया जाता है जो नए पौधे को जन्म देता है? तो जलकुंभी अगर तुम देखोगे, अगर जलकुंभी अगर देखोगे तो जलकुंभी का जो पौधा होता है जो जल पे तैरता रहता है, तो देखोगे कि जलकुंभी का जो पौधा होता है वो दोनों के बीच में एक ऐसे करके एक तना के जैसा आकृति एक निकलता है, इसको कहते हैं स्टोलोन।
और ये स्टोलोन ही है, ये जो एक जलकुंभी दूसरे जलकुंभी जुड़ के रखा है स्टोलोन, स्टोलोन ही है जो नए पौधे को उत्पत्ति करती है। तो क्या कहो, नया पौधा नया जलकुंभी बनाता है, तो क्या कहोगे जलकुंभी के साथ क्या मिलेगा? स्टोलोन, क्योंकि ब्रायोफिलम पत्रकलिका है जो नया पौधा बनाता है, तो जलाई, जलकुंभी में वाटर हायासिंथ में स्टोलोन है जो नए पौधे का निर्माण करता है। बीज रहित फल उत्पादन विधि क्या कहते हैं? देखो बीज रहित आप लोग सुने हो, उसको पार्थेनोकार्पिक कहते हैं, आप लोग नाम सुने होंगे कि असेक्सुअल Reproduction की एक विधि है जिसमें जो है जो, जो अंडाशय है वो जो बिना फर्टिलाइज किए ही नए, अ, फल का निर्माण होता है, जिसे बीज नहीं बनता, इसको कहते हैं पार्थेनोकार्पिक। क्रिस्कोग्राफ की खोज किसने किया था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको पता होगा, ये इंपॉर्टेंट बात है। हमारे, ए, इंडिया के एक साइंटिस्ट हुए थे जिनका नाम था ए जी सी बोस, आचार्य, आचार्य जगदीश चंद्र बोस, ए जे सी बोस, आचार्य जगदीश चंद्र बोस, जिन्होंने एक क्रिस्कोग्राफ खोज किया था, जिसके सहायता से बताया था कि पौधों में भी वृद्धि होती है। उभयलिंगी जंतु का नाम, उभयलिंगी जंतु का नाम बताओ। हार्मोफ्रोडाइट एनिमल। अब देखो उभयलिंगी जंतु मतलब एक ही जंतु में मादा और स्त्री अंग दोनों अंग होते हैं, तो उसको उभयलिंगी जंतु हार्मोफ्रोडाइट कहते हैं, है ना। हार्मोफ्रोडाइट किसे कहते हैं? एक ही जंतु में मादा और स्त्री अंग दोनों ही पाए जाते हैं। तो कौन सा है इसमें? सर्प, मेढक, तिलचट्टा, केचुआ है। इसका सही आंसर क्या होगा? केचुआ में मादा और स्त्री अंग दोनों ही पाए जाते हैं। नेक्स्ट है स्तनधारी के भ्रूण को पोषण को, भ्रूण का पोषण होता है, embryo of mammal get nourishment. वो जो है आपको बताया था कि जब स्तनधारियों में जब गर्भ में जब बच्चा ठहरता है संतान, तो गर्भ बच्चे के संतान के साथ में नाभि के साथ जुड़ा रहता है माँ का शरीर के गर्भाशय के साथ में एक ट्यूब, इसको कहते हैं प्लासेंटा। तो स्तनधारी के भ्रूण का पोषण आई प्लेसेंटा के द्वारा उसको भोजन, पानी, खाना सब मिलता रहता है। हो गया प्लासेंटा। बाह्य निषेचन, बाह्य निषेचन होता है, एक्सटर्नल Fertilization मैंने बताया था इसके पहले कि टोड में, मेढक में होता है। फूल के अंग, फूल का अंग जो बीज में रूपांतरित हो जाता है, फूल का अंग जो बीज में वो आते हैं। अंडाशय किसमें रूपांतरित होता है? अंडाशय से फल बन जाता है, फ्रूट बन जाता है। ओव्यूल किसमें बदल जाता है? बीज में बदल जाता है। Seed, ovule convert into seed. तो इसका सही आंसर होगा the part of the flower converted into seed is the ovule.
नेक्स्ट, मनुष्य में गैमेट कितने दैहिक क्रोमोसोम होते हैं? मनुष्य के गैमेट में कितने दैहिक क्रोमोसोम होते हैं? देखो एक गैमेट हम लोग आप लोग को बताया था कि एक गैमेट, एक जब गैमेट बनता है गैमेटोजेनेसिस के द्वारा तो उसमें क्रोमोसोम की संख्या आधी हो जाती है। अगर हम लोग मनुष्य की बात करते हैं तो 46 क्रोमोसोम होता है और अंडाणु या गैमेट बनता है तो उसमें 23 हो जाता है, आधी हो जाती है मियोसिस बनते समय, चाहे वो स्पर्म बने, शुक्राणु बने या अंडाणु बने, तो क्रोमोसोम की संख्या आधी हो जाती है, 23 हो जाती है। तो उसमें दैहिक क्रोमोसोम पूछा है, याद रखोगे। तो इसमें क्या है, 22 जोड़ा दैहिक क्रोमोसोम है और एक जो है एक्स होगा या तो वाई होगा, ठीक है। 23 जोड़ा जो क्रोमोसोम है वो 22 हो जाएगा ऑटोसोम यानी कि दैहिक क्रोमोसोम, और एक होगा एक्स चाहे वाई। तो दैहिक क्रोमोसोम कितना होगा, 22। तो इसका सही आंसर क्या होगा, 22, 22। तो चलो बच्चों हम लोग नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं कि एक पौधा जो अर्धवायवीय तना द्वारा वर्धी प्रजनन करता है, अर्धवायवीय द्वारा वर्धी प्रजनन अर्धवायवीय तना द्वारा। देखो ये जलकुंभी क्या होता है ना कि हवा में भी रहता है और पानी में भी रहता है। देखोगे जलकुंभी है, इसमें देखो आलू पोटैटो अदरक प्याज प्याज वैसा कुछ भी नहीं है जो पानी हवा दोनों में रहता है। तो ये हो गया अर्धवायवीय, मतलब आधा हवा में है इसका पौधा, आधा पानी में डूबा रहता है नीचे वाला हिस्सा। तो इसका सही आंसर होगा वर्धी प्रजनन किससे होता है, अर्धवायवीय तना स्टोलोन के द्वारा इसमें होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग पढ़ेंगे बच्चों, निम्न से सही जोड़े का चुनाव करो। देखो फिर एक जोड़ा बनाने वाला क्वेश्चन आया है। देखो बहुविखंडन किसमें होता है, तो बहुविखंडन इसमें खंडन किसमें होता है, पुनरुत्पादन रीजनरेशन किसमें होता है, मुकुलन किसमें। देखो मुकुलन उसमें हमने आप लोगों को बताया था कि हाइड्रा में और ईस्ट में ये देखने को मिलता है मुकुलन, हाइड्रा और सही जोड़े का चुनाव करके लिखे और इसमें से ये गलत है कहने का मतलब, चलिए ठीक है, इसमें सही कौन है ये हमको चुनना है। तो ये गलत हो गया, मुकुलन प्लानेरिया में होगा नहीं, ये तो हाइड्रा में हो सकता है चाहे ईस्ट में हो सकता है। बहुविखंडन हाइड्रा में होगा नहीं। अच्छा खंडन स्पाइरोगायरा में, पुनरुत्पादन फर्न जनरेशन होता है, खंडन ये सही आंसर है। सही आंसर क्या है, खंडन स्पाइरोगायरा में होता है। खंडन का मतलब मान लीजिए स्पाइरोगायरा का एक पौधा है तो इसका बॉडी जो है कहीं से भी टूट जाता है और नए पौधे बनाता है, इसको कहते हैं फ्रेगमेंटेशन, टुकड़ा टूट के नया पौधा बन गया। तो ये स्पाइरोगायरा में देखने को मिलता है।
सही आंसर हो गया। निषेचन का परिणाम क्या है? निषेचन का परिणाम क्या है? मान लो कि निषेचन कहते किसको है? मेल गैमेट, अब कई बार मैंने बताया है कि मेल गैमेट मान लो, मेल गैमेट मान लो अंडा है और फीमेल गैमेट शुक्राणु है, और ये दोनों गैमेट आपस में मिल गए तो इसको कहते हैं निषेचन। तो निषेचन का परिणाम क्या है? ये निषेचन करके जो बना, दोनों मिल के जो बना उसको क्या कहते हैं? जायगोट कहते हैं। निषेचन का परिणाम, परिणाम क्या है? तो यहाँ लिखना होगा जायगोट, युग्मक जायगोट। तो हम लोग नेक्स्ट देखते हैं कि पार्थोजेनेसिस में होता है। पार्थोजेनेसिस किस में होता है? पार्थोजेनेसिस में होता है, किस में होता है? एंट्स में, चींटी में, मधुमक्खी में, वेस्प में। ये तीन मैंने आंसर यहाँ लिख दिया है, कोई तीनों में से एक लिख दोगे आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं कि अलैंगिक प्रजनन डैश द्वारा होता है। तो ये तीन बार ये क्वेश्चन आ गया है, आप बता सकते हो कि अलैंगिक प्रजनन किसके द्वारा होता है। कई बार मैंने बताया आप लोगों को। तो अलैंगिक प्रजनन होता है स्पोर के द्वारा। किसके द्वारा होता है? अभी कई बार बताया मैंने, स्पोर के द्वारा होता है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं कि किस जंतु में लैंगिक और अलैंगिक प्रजनन दोनों ही होता है। तो देखो ये कुछ नाम हाइड्रा तो एक दिया हुआ था पहले से ही, लेकिन मैं यहाँ पर और कुछ लिख दिया हूँ, एफिड, स्लाइम मोल्ड, सी एनिमोन, ये सब याद रखोगे, कोई भी लिख देने से सही आंसर हो जाएगा। जिसमें लैंगिक प्रजनन भी होते हैं और अलैंगिक। लैंगिक मतलब क्या होता है? मेल फीमेल गैमेट आपस में मिलते हैं और बिना मिले भी हो सकता है, अलैंगिक प्रजनन भी हो सकता है ये प्राणियों में। नेक्स्ट है निषेचन के बाद बीजांड में से क्या बनता है? तो मैंने पहले बताया था, निषेचन के बाद बीजांड किसमें बदल जाता है? बीजांड से क्या बनता है? बीजांड से बीज बनता है। बीजांड से क्या बनता है? बीज, सीड। बीजांड, what is form by ovule? Ovule is convert into seed. Okay, next हम लोग पढ़ते हैं बच्चों कि जाइगोस्पोर क्या है। आकार में समान नर और मादा युग्मों के आपस में मिलने की रचना को जाइगोस्पोर कहते हैं। दोनों ही रचना एक जैसा है, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट की रचना एक जैसा ही है देखने में, दोनों को देखने में एक जैसा है। तो मिलने के बाद जो जाइगोट बनता है उसको जाइगोस्पोर कहते हैं। आज जाइगोस्पोर क्या है? अब जो मिलने वाला जो रचना है वो दोनों एक जैसे नहीं होते हैं। तो कंजुगेशन के पश्चात निर्मित द्विगुणित रचना को आज जाइगोस्पोर्स के, जैसे कंजुगेशन में आप लोग बताया था कि स्पाइरो वगैरह आपस में मिल जाते हैं और जो रचना बनती है उसको अजाइगोस्पोर कहते हैं। तो चलो बच्चों, आज का क्लास है यहीं पे ख़त्म करते हैं। और कैसा लगा आप लोग बताओगे आपको मुझे लिख करके। थोड़ी सी वीडियो ज़रूर बड़ी हुई है, लेकिन आपका ये इसमें से अगर ठीक ढंग से अगर आप लोग कर लेते हो तो 15 से 20 नंबर का क्वेश्चन आपका यहाँ से कंफर्म है कि 15 से 20 में से आप 10 से 15 क्वेश्चंस यहाँ से मिलेंगे भी और आप कर भी पाओगे। तो अच्छा लगता है तो और भी बच्चों को इसको शेयर कर दो ताकि दूसरों को भी लाभ मिल पाए।
और फिर बताओगे किस टॉपिक्स पर आपको वीडियो बनाने से अच्छा रहेगा, और नहीं तो मैं फिर और भी सजेस्टिव कुछ वीडियो में बनाऊंगा जो आके आपके लिए लाभदायक हो। तो चलिए आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं।